नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, ईद और भाईजान Salman Khan का कनेक्शन बहुत पुराना है। ईद के मौके पर Salman Khan की फिल्मों का आना उनके फैंस के लिए एक तरह से ईदी होती है। ईद पर Salman Khan, दिवाली पर शाहरुख खान और क्रिसमस पर आमिर खान, ये तीनों बड़े त्यौहार इन तीनों खान के नाम पर रहे और इस मौके पर इन स्टार्स ने कई बड़ी बड़ी कामयाब फिल्में दी हैं। इसमें सबसे ज़्यादा सफल फिल्में किसी स्टार के खाते में दर्ज हैं तो वो है Salman Khan. उसी लेगेसी को आगे बढ़ाते हुए अगेन इस बार फिर ईद के मौके पर Salman Khan की फिल्म रिलीज हुई है Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan. उसी पर हमारी आज की चर्चा रहेगी। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। I guess Eid के मौके पर Salman Khan की जो फिल्म पहली मेजर सक्सेस साबित हुई थी वो थी वांटेड। इस फिल्म को बावन करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस फिल्म ने तिरानवे करोड़ की कमाई करते हुए बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ा दिया था। यहीं से अमूमन Salman Khan अपनी फिल्मों को ईद के मौके पर रिलीज करने लगे। दो हज़ार दस में Salman Khan की दबंग भी ईद पर रिलीज हुई थी। इस फिल्म को इकतालीस करोड़ के बजट में बनाया गया और इस फिल्म ने दो सौ इक्कीस करोड़ की कमाई करी थी। ये फिल्म Salman Khan के कैरियर की तब तक की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म थी। फिल्म को इतनी बड़ी सक्सेस मिली कि मानो यहीं से भाई और फैंस के बीच ईदी का सिलसिला शुरू हो गया। दो हज़ार ग्यारह में Salman Khan की फिल्म बॉडीगार्ड रिलीज हुई। साठ करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने दो सौ बावन करोड़ की कमाई करी और अगेन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही। Salman Khan लगातार अपनी ईद रिलीज और नॉन ईद रिलीज के साथ इंडस्ट्री के सबसे बैंकेबल स्टार बनते जा रहे थे। दो हज़ार चौदह में अगेन ईद पर Salman Khan की मूवी किक रिलीज हुई। एक सौ चालीस करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चार सौ दो करोड़ की कमाई करी। इसी के चलते ईद पर Salman Khan के आगे पीछे एक्टर अपनी फिल्मों को रिलीज करने से बचने लगे। फाइनली दो हज़ार पंद्रह में अगेन Salman Khan की एक और फिल्म ईद पर रिलीज हुई। ये फिल्म थी बजरंगी भाईजान। ये दो हज़ार पंद्रह के ईद पर रिलीज हुई और मेरी one of the favourite Salman film है। इस फिल्म में वाकई एक बात तो थी, नब्बे करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर नौ सौ सत्तर करोड़ की कमाई करी और एक बेंचमार्क फिल्म बनी। साल दो हज़ार सोलह में Salman Khan की फिल्म सुल्तान रिलीज हुई। अगेन Salman Khan की परफॉर्मेंस और फिल्म की स्टोरी लाइन ने Salman Khan को लेकर एक स्ट्रॉन्ग इमेज प्रस्तुत करी। नब्बे करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छह सौ तेईस करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म भी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही। दो हज़ार सत्रह की ट्यूबलाइट इनकी ईद रिलीज थी। Salman Khan का अटेम्प्ट तो अच्छा था लेकिन फाइनल प्रोडक्ट में बात बन नहीं पाई। यहाँ पहली बार Salman Khan को ईद पर झटका लगा। भारत इनकी अगली ईद रिलीज थी। सौ करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ पच्चीस करोड़ की कमाई करी। फिल्म ने कमाई तो अच्छी करी लेकिन ट्रेड में यह साफ हो गया था कि ईद के मौके पर Salman Khan की फिल्मों से जिस तरह का बिजनेस निकल कर आ रहा था उसका ग्राफ नीचे जाता दिखाई पड़ने लगा। दो हज़ार उन्नीस की राधे Salman Khan की ईद रिलीज थी और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फिसड्डी साबित हुई। हालांकि ऑब्वियसली इसके कुछ रीजंस थे। और अब Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan ईद के मौके पर रिलीज हुई है जिसका डे वन मात्र पंद्रह करोड़ निकल कर आया है। इसी के साथ क्रिटिक्स का मानना है कि ये फिल्म मैक्स टू मैक्स दो सौ करोड़ कमा पाएगी। फिल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ है और डेढ़ सौ करोड़ के एवरेज में पंद्रह करोड़ का डे वन आना अपने में एक बुरा संकेत है। ये एक हाई पॉइंट है जहां पर Salman Khan को अपने फैंस को एज अ ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए।
आपको बता दूं, फिल्म का डे वन salman khan की लास्ट प्रॉपर रिलीज दबंग थ्री से भी आधा आया है, जिसको फैंस ने कुछ खास पसंद नहीं किया था। समय आ चुका है salman khan को रियलिटी चेक करने की। कोविड के बाद परिस्थितियां बहुत हद तक बदल चुकी हैं। कई एक्टर्स ने अपनी किस्मत आजमाई और बॉक्स ऑफिस पर असफल रहे सिवाय शाहरुख खान को छोड़कर। ऐसे में salman khan के हिस्से से ये प्रूव होना बाकी था कि वे अब भी कितनी ऑडियंस को थिएटर्स तक पुल कर सकते हैं। चूंकि आज ईद है और कल संडे है, इसलिए डे टू और डे थ्री पर यह फिल्म अच्छा जंप तो करेगी। वैसे जब भी मैं बॉलीवुड की बात करता हूं तो अक्सर लोग मुझे बॉलीवुड का हेटर समझ लेते हैं, जो कि सच नहीं है। मैंने पठान को वाकई एंजॉय किया था। लाल सिंह चड्ढा डेफिनेटली एक मस्ट वॉच फिल्म है। अगर बीते तीन चार सालों में कोई फिल्म कही जाए जिसमें एक मैजिक था जिसे देखकर वाकई इमोशन ट्रिगर होते हैं, तो वो मेरे लिए लाल सिंह चड्ढा ही रहेगी। भले ही ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ना चली हो, लेकिन मैं आमिर की एक्टिंग और उनके फिल्म सिलेक्शन का हमेशा से फ़ैन रहूँगा। ठीक उसी तरह भले ही Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan बॉक्स ऑफिस पर चल जाए, लेकिन ये फिल्म मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। I mean salman Khan जैसे इतने बड़े सुपरस्टार को चाहिए कि अब वे एटलीस्ट अपने करियर के इस फेज में कुछ ओरिजिनल करें। कभी कभी तो ऐसा भी लगता है कि जैसे salman khan रीमेक के ढेर पर बैठे हों। इनकी फिल्म वांटेड महेश बाबू की फिल्म पोकरी की रीमेक थी। इनकी मूवी रेडी राम पोथीनेनी की रेडी की रीमेक थी। बॉडीगार्ड मलयालम सुपरस्टार दिलीप की बॉडीगार्ड की रीमेक थी। जय हो मेगास्टार चिरंजीवी की स्टैलिन की रीमेक थी और किक भी रवि तेजा की फिल्म की रीमेक थी। अब अगेन Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan थला अजीत कुमार की फिल्म वीरम की रीमेक है। और बाकी इनकी filmography की कुछ फिल्में जिनका नाम मैंने नहीं लिया वो या तो किसी हॉलीवुड फिल्म या फिर किसी प्ले के एडप्टेशन है। बस भाई अब हो गया, रीमेक फिल्म में किसी को इंटरेस्ट नहीं है और इसी के चलते आपकी फिल्मों के कलेक्शन इतने कमजोर निकल कर आए हैं। Being a fan of Salman, मैं उन्हें बजरंगी भाईजान और सुल्तान जैसी फिल्मों में देखना चाहता हूँ। दोस्तों अभी मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था जिसमें लिखा था कि ईद पर अब दूसरे एक्टर को भी अपनी फिल्म रिलीज करने के लिए अच्छा खासा स्कोप है। कहाँ एक टाइम था जब salman khan की फिल्मों के आगे पीछे कोई अपनी फिल्म रिलीज करने का सोचता भी नहीं था। Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan, I mean क्या था ये? आप टाइटल तक से तो इम्प्रेस नहीं कर पा रहे। ये टाइटल एट्टीज़ और नाइन्टीज़ में सही लगता था। मीन वाइल एज एक्सपेक्टेड ये फिल्म रूटीन कहानी के साथ एवरेज से निकल कर आती है। इसे देखकर ना आप बहुत ज़्यादा एंजॉय कर सकते हो और ना ही आप बहुत ज़्यादा बोर हो पाओगे। दोस्तों इस फिल्म को लेकर कुछ मिक्स सी फीलिंग बनती है। जो salman khan के डाई हार्ट फैन हैं उन्हें तो डेफिनेटली ये फिल्म निराश नहीं करेगी, मगर जो न्यूट्रल ऑडियंस है उनके लिए ये फिल्म बिलो एवरेज होने वाली है। अगर आपका बहुत बड़ा दिल है और आप फिल्मों के टेक्निकल डिपार्टमेंट में नहीं जाते तो भी मैक्स टू मैक्स ये फिल्म आपको एवरेज और वन टाइम वॉच लग सकती है। फिल्म थला अजीत कुमार की मूवी वीरम की रीमेक है जो आज से लगभग नौ साल पहले आई थी। उस समय इस तरह की फिल्में चल जाती थी और अगर उस दौरान salman khan इस फिल्म का रीमेक करते तो बॉक्स ऑफिस का सिनेरियो कुछ अलग होता, लेकिन आजकल इस तरह की फिल्मों को देखना ऑडियंस में कुछ खास दिलचस्पी बची नहीं है। ऐसा लगता है जैसे ये फिल्म छः सात फिल्मों का मिश्रण हो और इस तरह की फिल्मों को हम कई बार देख चुके हैं। salman khan हैं, उनके भाई हैं। salman Khan शादी नहीं करना चाहते और इनके भाइयों का अपना अलग ही सिस्टम चल रहा है। भाई चाहते हैं कि salman khan शादी कर लें। हीरोइन की एंट्री, कहानी का नॉर्थ से साउथ में शिफ्ट होना, फैमिली एंगल और सबको बचाता हुआ अपना वन एंड ओनली सलमान भाई।
फिल्म हमें कुछ खास डिलीवर कर नहीं पाती। एक्शन सीक्वेंसेस काफ़ी अच्छे हैं, जिसके लिए इसके एक्शन डायरेक्टर की तारीफ की जानी चाहिए। रवि बसरूर का म्यूजिक स्कोर अच्छा है और इस फिल्म के एक दो गाने काफ़ी अच्छे बन पड़े हैं। जब खासकर रामचरण की एंट्री होती है तो मानो मेरे लिए पीक टाइम था और वहाँ पर Salman Khan, डग्गुपति वेंकटेश और रामचरण को एक साथ देखते हुए एक गूज़बम्प तो आता है। फिल्म में सीटियाँ तालियां तो बजती हैं, मगर एक बार कोई डायलॉग राइटर के थोड़े से हाथ काट दो प्लीज़। और सलमान भाई प्लीज़, ये फरहाद सामजी, प्रभु देवा और रेमो डिसूजा जैसे डायरेक्टर्स से बचो, ये अपने में ही पनौती हैं। You deserve much more better directors जो आपसे एक्टिंग निकलवा पाए, लाइक बजरंगी भाईजान और सुल्तान। वरना अगर आप ऐसे ही अपने स्टारडम को कैरी करते हुए इसी ढीले अंदाज में डायलॉग डिलीवरी और एक्टिंग करते हुए नजर आओगे तो डेफिनेटली हर फिल्म की किस्मत इसी तरह बिगड़ती रहेगी। सलमान भाई की कैजुअल एक्टिंग और word by word slow motion में ये जो डायलॉग डिलीवरी है वो अब अखरने लगी है। आधा मूड तो तब खराब होने लगता है जब Salman Khan बेरोजगार योजना के तहत एक्टर्स को काम देने लगते हैं। इस चीज़ को तो मोदी जी ने भी इतना सीरियसली नहीं लिया जितना आपने ले लिया। एक सुपरस्टार होने के नाते फिर चाहे वो Salman Khan हो या फिर कोई भी एक्टर, उन्हें चाहिए कि एटलीस्ट अपने कैरियर के इतने लंबे फेस में अब वे अब कुछ ओरिजिनल डिलीवर करें। पर्दे पर पूजा हेगड़े जैसी एक्टर्स के साथ केमिस्ट्री नहीं बनती है और इसे अब Salman Khan को समझना चाहिए। और ये बताओ भाई को लंबे बालों वाला लुक किसने दिया, उसे सबसे पहले टकला करो। Salman Khan टाइगर थ्री जैसी फिल्मों में जचते हैं, ये फिल्में एक्चुअल में इनके स्टारडम को जस्टिफाई करती हैं। आप देखना टाइगर थ्री जब रिलीज होगी तो उसका हाइप और क्रेजी नेक्स्ट लेवल का होगा और डेफिनेटली वो फिल्म डे वन पर काफ़ी तगड़े नंबर्स निकालेगी। तब तक Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan को बुरा सपना समझकर भूला जा सकता है। जाते जाते Salman Khan से एक ही बात कहना चाहूँगा कि क्या भाई अगर मारना है तो एक ही बार में मार दो, बार बार होप देकर तड़पाओ नहीं। That's all for today friend. ये रहा Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan को लेकर मेरा एक ओपिनियन। आपको मेरी राय और मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।